तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Success में। तो दोस्तों आज है थर्टीन्थ में और थर्टीन्थ में के करंट अफेयर लेके मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ। एक बड़ा वीडियो जो अपन रोज़ आंसर राइटिंग करते हैं मेंस के लिए, वो आ चुका है आपके सामने आज सुबह सुबह। एक वीडियो डेली दोस्तों छः बजे आ जाता है और दूसरा शाम को छः बजे से पहले आ जाता है, मतलब चार से पाँच के बीच में मोस्टली वीडियो आ जाता है, ठीक है। तो ये कि एक वीडियो आप दिन में देख लें, एक वीडियो शाम को देख लें, और अगर मुझे और टाइम मिल जाता है तो मैं एक दो वीडियो और अपलोड कर देती हूँ, लेकिन कभी-कभी टाइम नहीं मिल पाता, तो मोस्टली दो वीडियो तो डेली के कंफर्म है, लेकिन अगर टाइम मिलता है तो और वीडियो अपलोड कर देती हूँ। तो दोस्तों आज के क्वेश्चन देखते हैं कि राजस्थान कैबिनेट ने, हाँ पहले तो आपसे एक दो बात कि आप लोग सजेशन देते हैं, आप लोगों का सजेशन स्वीकार्य भी है, तो आप लोग बोलते हैं कि मैम अपना जो थंबनेल होता है, जो वीडियो के स्टार्टिंग का मतलब जो पिक्चर होती है वीडियो में, तो उस पर आप क्या कर दिया कीजिए, टॉपिक्स के नाम डाल दिया कीजिए कि इसमें ये पांच टॉपिक, जैसे ये वाला वीडियो है ना, तो इसमें मैं पांच टॉपिक या छः टॉपिक आपको पढ़ाती हूँ डेली, तो वो टॉपिक्स के नाम डाल दिया कीजिए। तो दोस्तों मैं क्या करती हूँ कि पहले मुझे डेली थंबनेल बनाना पड़ता था, अब मैंने एक थंबनेल, दो थंबनेल बना लिए हैं पहले से वीडियो के, मतलब कि करंट अफेयर वाले में ये डालूंगी और आंसर राइटिंग में ये डालूंगी। अब मैं दोस्तों आपको पता है कि अकेले ही चैनल संभाल रही हूँ, तो मेरे पास इतना टाइम ही नहीं होता कि मैं अब रोज़ उसका एक अलग थंबनेल बनाऊँ, और मतलब कि पूरा थंबनेल ही फिर वापस बनाना पड़ता है, जिसमें चैनल का नाम अलग से लिखो, उसका जो लोगो है वो अलग से लगाओ, और फिर पाँच छः वो पॉइंट्स अलग से लिखो, ठीक है। तो दोस्तों सॉरी, मुझे उतना टाइम ही नहीं मिल पाता कि मैं ये चीज़ें <laughs> करूँ। तो दोस्तों अगर देखो किसी को, ये सब क्या होता है, प्रचार के लिए होते हैं। अब किसी को देखना होगा ना, अगर किसी को आप लोगों को पसंद आ रहा है अगर चैनल, और अगर आप लोगों को मतलब ऑटोमेटिक होता है ये, किसी को बोलने की भी ज़रूरत नहीं होती और किसी से कहने की भी ज़रूरत नहीं होती। अगर मुझे कोई चैनल पसंद आ रहा है तो मैं ऑटोमेटिक अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, या फिर कोई भी मुझसे एडवाइस लेता है तो मैं उसे सजेस्ट ज़रूर करूँगी कि भाई वो वाला चैनल देखा कर यार, वो बड़ा इंपॉर्टेंट चैनल है, अच्छा पढ़ा रहा है वो, है ना। तो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो ऑटोमेटिक दोस्तों आप लोग शेयर कर ही देंगे। और जो भी कोई नया बंदा अगर चैनल पे आता है, जैसे रोज़ सब्सक्राइबर कुछ नए आते हैं और उन लोगों आते हैं, मतलब इसका मतलब वो चैनल खोल के देखते हैं, चैनल खोल के देखते हैं तो उनको चीज़ अच्छी लगती है, इसलिए वो सब्सक्राइब करते हैं। तो दोस्तों अगर किसी को देखना <laughs> होगा तो अंदर आके चैनल देख ही लेगा। और अगर मैं इस लायक चीज़ आपको दे रही हूँ कि मतलब अच्छी सामग्री आपको दे रही हूँ, तो ऑटोमेटिक दोस्तों आप लोग अंदर जाके वो देख ही लोगे। सिर्फ लोगो लगाने से कि भाई आप मतलब हो सकता है कि लोगो लगाने से और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे, लेकिन दोस्तों अभी मैं अकेली हूँ चैनल पे, मतलब अकेला ही संभालना पड़ता है सारी चीज़ें, तो इतना टाइम नहीं निकाल पाती हूँ मैं, है ना, कि रोज़ का चैनल का लोगो। मैंने देखा है कि बहुत सारे चैनल अपना ऊपर थंबनेल में ही सारी चीज़ें लिखे रखते हैं कि अंदर ये ये पढ़ाया गया है, पर दोस्तों मतलब <laughs> मैं अभी इतना नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि मुझे क्वेश्चन तैयार करने होते हैं, है ना, टॉपिक्स भी ढूंढना पड़ता है, है ना, पेपर वगैरह बहुत सारे पढ़ने पड़ते हैं, तो इतना नहीं होता। ज़्यादातर चैनल क्या करते हैं, करंट अफेयर्स के जो वीडियो होते हैं वो क्या करते हैं कि देखो जो बड़े चैनल हैं वो उनके पास तो एक पूरी अपनी टेक्निकल टीम होती है, उनके क्वेश्चन आंसर बनाता कोई और है और उनको अपन को सुनाता कोई और है। मतलब जो करंट अफेयर वाला जो टीचर हमें पढ़ाने आता है वो खुद नहीं बनाता है वो क्वेश्चन, उनके लिए टेक्निकल टीम होती है, वो उन्हें क्वेश्चन बना के दे देते हैं, वो उनको पढ़ लेते हैं और अपने सामने प्रस्तुत कर देते हैं। जो छोटे चैनल होते हैं दोस्तों वो क्या करते हैं, इधर उधर के जो और जो चैनल होते हैं ना उनसे ही क्वेश्चन, मतलब एक तरह से उनके ही क्वेश्चन छाप देते हैं, है ना। लेकिन दोस्तों मेरी <laughs> खुद की जिगरी मेहनत है, मैंने ये सोचा है कि कभी कॉपीराइट का इशू नहीं आए चैनल पे, कभी भी ऐसी नहीं, मतलब एक तरह से वो कहते हैं ना साहित्य चोरी, कभी किसी की मेहनत ना चुराऊं। तो मैंने, चाहे मेरे पास पाँच ही क्वेश्चन बने, पर मैं अपनी मेहनत से ही बना रही हूँ। मैं कभी भी कोई दूसरा चैनल ऐसे कॉपी करके नहीं देखती हूँ कि भाई जो, क्योंकि करंट अफेयर्स के दोस्तों बहुत सारे चैनल होते हैं और बहुत सारे चैनल्स तो ऐसे होते हैं जिसमें जो अपन चैनल खोलेंगे, वीडियो खोलेंगे तो उसमें सिर्फ दस करंट अफेयर्स के आज के क्वेश्चन लिखे होंगे। चाहे तो मैं वो चोरी करके आप लोगों को सुना सकती हूँ, है ना। और या फिर आप में से भी कुछ लोग हैं जो नीचे सजेशन में लिखते हैं कि मैम मैं करंट अफेयर के क्वेश्चन बनाता हूँ तो मैं आपसे जुड़ जाऊँ, मैं आपको मतलब क्वेश्चन भेज दूँ, तो उनके क्वेश्चन भी मैं इसलिए नहीं ले रही दोस्तों कि अगर मैं क्वेश्चन ले लेती हूँ किसी से तो दोस्तों एक तो मुझे उस क्वेश्चन पे विश्वास नहीं होगा कि भाई ये क्वेश्चन सही है कि गलत है। तो आपको मैं कभी भी गलत जानकारी नहीं देना चाहती हूँ। अगर मुझसे कोई गलत जानकारी दे भी दी जाती है गलती से तो मैं नेक्स्ट डे अपनी गलती स्वीकार करके उसका करेक्शन करवा देती हूँ। और दूसरा दोस्तों कि कोई और मुझे क्वेश्चन लिख के दे देगा तो मैं उसे कैसे एक्सप्लेन करूँगी जब तक मैंने खबर पढ़ी ही नहीं है पूरी। तो दोस्तों मुझे थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है, तो इसलिए इतना टाइम नहीं मिल पाता। अगर मेरे कंटेंट में दम होगा, अगर मेरा कंटेंट डिफरेंट होगा, रियल होगा और लोगों के लिए वैल्यूएबल होगा तो दोस्तों अपने आप हो जाएगा प्रचार। मुझे कौन सा पड़ा है ऐसा कि अभी मुझे सुपर हिट ही बनाना है। बस मुझे ऐसे है कि कुछ लोग जो आप मुझसे जुड़े हुए हो या फिर भविष्य में जैसे हर रोज़ दोस्तों दस बीस दस बीस लोग नए जुड़ते हैं मुझसे, तो दोस्तों अगर मतलब इम्पोर्टेंट लग रहा होगा, अच्छी चीज़ें लग रही होंगी, इसीलिए तो आप जुड़ रहे हो ना। तो बस जो लोग जुड़ रहे हैं, जो शिद्दत से मेहनत कर रहे हैं, बस उनमें मैं अगर आपकी मेहनत में थोड़ा सा भी सहयोग कर पाऊँ तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात होगी। बाकी अगर मेहनत सच्ची होगी तो फल अपने आप मिल जाएगा, है ना। तो आपका सजेशन माना जाएगा, लेकिन कुछ दिन बाद में कि अगर मेरे पास भी असिस्टेंट करने के लिए अपनी छोटी मोटी सी एक टीम होगी, है ना, या फिर कुछ और जुगाड़ हो जाएगा। तो अभी मेरे पास संसाधन भी कम है और टीम भी नहीं है, तो मैं अकेली करती हूँ। तो थोड़ा सा इसमें ये लगता है कि मेरे पास एक ऐसी टीम भी बन जाए जैसे चैनल थोड़ा मतलब ठीक ठाक हो जाए ना, तो मैं दो तीन लोगों की एक टीम बना लूँगी, ताकि क्या होगा कि जो चीज़ें मैं क्रिएट भी कर लूँगी, जैसे मैटर मैं ही खुद क्रिएट कर लूँगी और मैं ही खुद आपके लिए एक वीडियो भी बना दूँगी। फिर बाकी का काम की वीडियो को अपलोड करना है, उसके नीचे टैग क्या डालने हैं, उसकी इम्प्रेसिव थंबनेल बनानी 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 है, उसका प्रचार कैसे करना है, तो एक दो लोग हों जो वो सारा काम वो खुद कर दें, है ना। और लेकिन वो लोग कब करेंगे काम, जब मैं उनको पैसे देने लायक होंगी। और मैं उनको पैसे देने लायक कब होंगी, जब मुझे खुद को कुछ आमदनी होने लगेगी तब होंगी ना। तो थोड़ा सा परिवार को बढ़ने दो और थोड़ा सा मतलब अगर इनकम वगैरह का भी हुई, चैनल वगैरह अच्छा चला, रेस्पॉन्स अच्छा आता रहा, तो फिर वो सारी चीज़ें भी मैं करने लगूँगी। अभी अकेली कर रही हूँ ना, तो इसलिए इतना सब मेरे बस में नहीं हो पाता, ठीक है। तो दोस्तों अब टाइम बड़ा ख़राब कर दिया आपका, दो तीन मिनट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों राजस्थान के क्वेश्चन हम कम ले रहे हैं, आपने देखा भी होगा, जबकि मैं डालती हूँ राजस्थान करंट अफेयर्स, पर इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ राजस्थान की मिलती नहीं, लेकिन जितनी भी मिलती है वो मैं ले आती हूँ। तो आज दोस्तों कल राजस्थान की कैबिनेट ने तीन बड़े फैसले लिए थे कोरोना के लिए, है ना। तो इंटरव्यू के लिए बड़े इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, प्लस मेंस में कैसा क्वेश्चन आ सकता है, आपको मैंने दिखाया भी था ना पिछली बार के पेपर्स में कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में राजस्थान द्वारा उठाए गए प्रमुख कदमों का। तो अभी क्या आ सकता है, कोरोना के लिए राजस्थान द्वारा, कोरोना से निपटने के लिए राजस्थान द्वारा उठाए गए प्रमुख कदमों का, है ना। आने वाले मेंस होगी तब तक तो कोरोना जा ही चुका होगा ना, तो वैसे वाले क्वेश्चन आ सकते हैं ना, तो उनमें हम ये पॉइंट्स उपयोग कर सकते हैं। तो मेंस वालों के लिए भी और इंटरव्यू वालों के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों राजस्थान के कैबिनेट ने कोरोना वैक्सीनेशन पर क्या बड़े फैसले दिए हैं, तो राजस्थान सरकार ने विदेशों से एक करोड़ वैक्सीन की डोज आयात करने का बड़ा फैसला लिया है। दोस्तों राजस्थान सरकार अब खुद विदेशों से एक करोड़ वैक्सीन डोज आयात करेगी। दोस्तों हम हैं कितने, हम 2010 की जन जन गणना के अनुसार छः पॉइंट छियासी करोड़ छियासी करोड़ लोग हैं। छः पॉइंट छियासी, ये कब की जनगणना के अनुसार, 2010 की जनगणना के अनुसार। अभी 2020 वाली आई नहीं है, जनगणना शुरू ही हुई थी, उससे पहले कोरोना आ गया और वो रुक गई है ना। लेकिन अभी हम बढ़कर हो गए सात करोड़ कुछ लाख के आसपास में, है ना। तो अभी तो हम ज़्यादा हो गए हैं, लेकिन उस जनगणना के अकॉर्डिंग भी देखें तो छः पॉइंट छियासी करोड़ तो अपन है ही। अब छः पॉइंट छियासी करोड़ लोगों के लिए अभी दोस्तों बहुत कम लोगों तक टीका पहुंच पाया है। तो सोचिए अभी एक करोड़ टीके जो है, डोज जो है, सरकार विदेशों से आयात करने वाली है। तो ये बहुत अच्छी खबर है कि एक करोड़ डोज आ जाएंगे डायरेक्ट ही, बाकी केंद्र सरकार दे ही रही है। तो यह कार्य जल्द से जल्द हो रहे इस हेतु सॉरी यह कार्य जल्द से जल्द हो इस हेतु नेशनल हेल्थ मिशन को नोडल एजेंसी बनाया गया है। दोस्तों जो नेशनल हेल्थ मिशन है उसको पूरा प्रभार सौंप दिया गया है कि अब किस कंपनी से टीके खरीदने और कैसे खरीदने, ये पूरी जिम्मेदारी आपकी है, ताकि ऐसे नहीं है कि इस काम में ही महीनों लग जाएं, हमें यह काम जल्द से जल्द करना है। तो इसलिए एक नोडल एजेंसी बना दी जो इसका पूरा काम संभालेगी। वो कौन है, नेशनल हेल्थ मिशन।
ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए हर ब्लॉक में एक सामुदायिक केंद्र को कोविड कंसल्टेशन और कोविड केयर सेंटर, यहाँ पे कोविड लिखा हुआ है, कोविड केयर सेंटर के रूप में विकसित किया जाएगा। दोस्तों अब तीन जो फैसले लिए गए हैं उसमें पहला फैसला है कि कोरोना वैक्सीन हम डायरेक्ट विदेशों से आयात करेंगे, है ना, एक करोड़ डोज। बाकी केंद्र सरकार दे रही है वो तो अलग है, और एक करोड़ डोज हम लेंगे क्योंकि कोरोना की रफ्तार को हमें कम करना है और उसका एकमात्र सॉल्यूशन हमारे पास है कोरोना वैक्सीन। और वैक्सीन अभी कम आ रही है, केंद्र सरकार के पास में भी इतना स्टॉक है नहीं, तो हम डायरेक्ट खरीदेंगे। दूसरा क्या है कि कोरोना संक्रमण के बढ़ते गांव में जो संक्रमण बढ़ रहा है, आप लोगों को पता है दोस्तों, गांव में हर व्यक्ति लगभग पॉजिटिव है। अगर बात करते हैं हमारे गांव की तो हर व्यक्ति खांसी बुखार जुकाम से पीड़ित है, है ना। लेकिन क्या होता है क्योंकि गांव में इतनी फैसिलिटीज़ नहीं है, हॉस्पिटल नहीं है, गांव वालों का थोड़ा इम्यून सिस्टम पावरफुल होता है तो लोग जाते नहीं हैं, मतलब हॉस्पिटल नहीं जाते हैं। तो उनमें जिनकी अच्छी इम्यूनिटी होती है वो लोग बच जाते हैं, और जिनकी ख़राब इम्यूनिटी होती है, जो बुज़ुर्ग हैं, थोड़े से वृद्ध हैं या फिर जिनको कुछ बीमारी है, वो जा भी रहे हैं, मतलब डेथ भी हो रही है, बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई है। और सेम हर एक गाँव की यही हालत है। आप लोगों के गांव में भी यही हालत होगी। क्या हालत है आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों के गांव में सब ठीक है क्या, है ना। तो कोरोना संक्रमण को देखते हुए दोस्तों अब उस कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए क्या किया गया है कि गांव में हर ब्लॉक में, हर एक ब्लॉक में सामुदायिक केंद्र को कोविड, जो एक सामुदायिक केंद्र होता है ब्लॉक लेवल पे, उसे कोविड कंसल्टेशन सेंटर और कोविड केयर सेंटर <coughs> मतलब कोविड के बारे में कंसल्ट किया जाना और केयर किया जाना, इन क्षेत्रों, इन सेंटर्स के रूप में विकसित किया जाएगा। मतलब कंसल्ट कर सके और इलाज के लिए भी दोस्तों उसमें व्यवस्था करवाई जाएगी। इसके अलावा दोस्तों बासठ नगरीय निकायों में एक सौ पाँच ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएंगे। पूरे राजस्थान में कितने ऑक्सीजन प्लांट लगाए <coughs> सॉरी बासठ नगर निकायों में टोटल कितने ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएंगे? एक सौ पाँच ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएंगे। विभिन्न जीवन रक्षक दवाओं जैसे ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और अन्य मेडिकल उपकरण की खरीद हेतु छूट दी गई है तथा अब कोविड की आपातकालीन दवाएं जैसे कि औषधि टू डी जी आदि के बाजार में उपलब्ध होने पर नागरिक सीधे कंपनी से दवाएं खरीद पाएंगे। दोस्तों बहुत सारी जो दवाएं होती है, जैसे कोविड में बहुत सारी दवाओं की ज़रूरत होती है, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर होते हैं और अन्य कई प्रकार के मेडिकल डिवाइसेज होते हैं, जैसे स्ट्रीम लेने के लिए स्ट्रीमर होता है, ऑक्सीजन नापने के लिए जो एक छोटा सा यंत्र होता है, है ना, बुखार नापने का यंत्र, वो छोटी सी एक मशीन होती है। ये सारी चीज़ें जो कोविड में ज़रूरत होती है, ये सारी चीज़ें अब आपातकालीन दवाओं के रूप में, है ना, इन्हें सबको आपातकालीन दवाएं घोषित कर दिया गया है। और इसके अलावा जैसे कुछ दवाई अभी औषधि टू डी जी तो अपन ने पढ़ा था ना, अभी लॉन्च हुई है ये, ये भी दोस्तों जैसे ही बाजार में आएंगे अब नागरिक सीधे कंपनी से इन्हें खरीद सकेंगे। पहले इन पर सरकार का नियंत्रण होता था, अब सरकार इन सब पे अपना नियंत्रण लूज कर रही है और कह रही है जिसको भी ज़रूरत है तो खरीद लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये बड़े फैसले हमारे इसमें लिए गए। इसके अलावा दोस्तों कोरोना में समर्पित रूप से कार्य कर रहे नर्सिंग कर्मियों को अंतर्राष्ट्रीय नर्सेज दिवस पर नर्स ग्रेड द्वितीय का पदनाम नर्सिंग ऑफिसर और नर्स ग्रेड प्रथम का पदनाम सीनियर नर्सिंग ऑफिसर करने का निर्णय लिया गया। दोस्तों यह डिमांड बहुत दिनों से चल रही थी कि जो नर्स हैं वो हमारे समाज की एक तरह से बहुत महत्वपूर्ण भूमिका समाज में निभाते हैं और कोरोना काल में तो एक तरह से मील का पत्थर के रूप में उन्होंने काम किया है, ठीक है। तो नर्सेज के योगदान को देखते हुए दोस्तों नर्सों में यह डिमांड चल रही थी, कई सालों से चल रही थी कि नर्सें, नर्स का नाम बदल के उन चेंज किया जाए। तो नर्स जो द्वितीय ग्रेड की जो नर्स होती है उन्हें नर्सिंग ऑफिसर पदनाम देने का और नर्स ग्रेड प्रथम जो होती है उन्हें senior nursing officer, nursing officer मतलब बुलवाना चाहते हैं अपने आप को। तो ये पदनाम देने का मतलब सरकार से डिमांड की जा रही थी, बट सरकार ने मांगी मानी नहीं थी इतने दिन से। लेकिन कल आपको पता है ना इंटरनेशनल नर्सेज डे था, तो इस अवसर पर सरकार ने इन लोगों को ये उपलब्धि दी है कि जो अब सेकंड ग्रेड नर्स होती है उसको बोला जाएगा कि नर्स, नर्सिंग ऑफिसर, और जो फर्स्ट ग्रेड नर्स होती है उसे बोला जाएगा सीनियर नर्सिंग ऑफिसर, है ना। तो मतलब एक तरह से उनके सम्मान में वृद्धि की गई है। तो ये सारी चीज़ें कल कोरोना मतलब जो हमारी कैबिनेट मीटिंग है उसमें निर्णय लिया गया है। तो दोस्तों आप वैसे देख रहे होंगे कि राजस्थान सरकार अच्छा काम कर रही है, वैक्सीनेशन में भी बड़ा अच्छा काम कर रही है। हमारे जो सीएम है लगातार रोज़ मीटिंग कर रहे हैं दोस्तों, तो वो भी एक अच्छा काम हम बोल सकते हैं। रोज़ अपने मतलब लोगों से, मंत्रियों से रूबरू हो रहे हैं कि आप हालात बताइए। लोग लोगों लोगों को भी अवेयर कर रहे हैं कि जब तक आप लोग अवेयर नहीं होगे हम कुछ नहीं कर पाएंगे, हर बंदा आपके घर तक नहीं पहुंच सकता, जिम्मेदारी आप पे है, हम दवाएं हॉस्पिटल दे सकते हैं लेकिन जागरूकता आपको लानी है, है ना। और देखो अभी जैसे विदेश से दवाई मंगवाने का फैसला ले लिया, <clears throat> इस काम से काम को जल्दी से जल्दी करवाने का फैसला ले लिया, कोविड कंसल्टेशन सेंटर बनवा रहे हैं। इसके अलावा दवाओं को दवाओं पे भी सरकारी नियंत्रण अभी ख़त्म कर दिया है ना, और नर्सिंग का पदनाम भी चेंज कर दिया। ऐसे कई सारे कदम दोस्तों हम गिना सकेंगे बाद में, जब हमारी मेंस होगी तो हम एक अच्छा उत्तर उस टाइम पे लिख सकेंगे ये सारे पॉइंट्स लगा के। और इंटरव्यू में बोलने के लिए तो है ही, इतनी सारी चीज़ें हो गई इंटरव्यू में बोलने के लिए। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में चीन ने किस देश पर क्वाड ग्रुप में शामिल होने पर चेतावनी जारी करी है? तो दोस्तों क्वाड ग्रुप है क्या? तो क्वाड का मतलब होता है क्वाड्रिलेटरल। चलो आप एक मिनट, क्वाड ग्रुप के बारे में अभी अपन या तो पचास शब्दों में या सौ शब्दों में, क्योंकि क्वाड ग्रुप भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और हर साल मतलब यूपीएससी में दो तीन बार इस पे से क्वेश्चन आ चुका है। और अभी जो डोनाल्ड ट्रंप जी थे उन्होंने क्वाड ग्रुप को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस भी दिया था, तो भारत की विदेश नीति के लिए क्वाड ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जो जो बाइडन सरकार आई है उन्होंने भी क्वाड ग्रुप को इम्पोर्टेंस दिया है, है ना। तो क्वाड ग्रुप में कौन-कौन है, क्वाड ग्रुप कब बना था और क्वाड ग्रुप से भारत की विदेश नीति किस तरह से प्रभावित होगी, ये हम एक बड़ा ही क्वेश्चन ले लेंगे और उसमें पूरा डिस्कशन तब करेंगे। अभी जो क्वेश्चन है वही ले लेते हैं, नहीं तो वीडियो बड़ा लंबा हो जाएगा। तो भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया, चार सदस्य हैं दोस्तों क्वाड में। एक तो भारत है, एक अमेरिका है, एक जापान है और एक ऑस्ट्रेलिया है। द्वारा निर्मित क्वाड ग्रुप में बांग्लादेश के शामिल होने की संभावना को लेकर अभी बांग्लादेश ने भी दोस्तों इच्छा जाहिर करी थी कि मैं भी क्वाड में शामिल होना चाहता हूं। तो इस संभावना को लेकर चीन ने बांग्लादेश को चेतावनी देते हुए कहा है कि बांग्लादेश को दक्षिणी एशिया में सैन्य गठबंधन बनाने और वर्चस्ववाद कायम करने वाली बाहरी शक्तियों से दूर रहना चाहिए। साथ ही बांग्लादेश को क्वाड में शामिल नहीं होना चाहिए, इससे चीन के साथ उसके द्विपक्षीय संबंधों को नुकसान हो सकता है। तो एक तरह से चेतावनी दे दी कि तुम क्वाड से दूर रहो। क्वाड क्या है कि दोस्तों, क्वाड जो हिंद महासागर पे चाइना अपना अधिकार जताने के लिए बार-बार आ जाता है, ये हिंद महासागर है अपना पूरा। और इसके अलावा दोस्तों दक्षिणी पूर्वी चीन सागर है ये इधर वाला, उस पे तो जैसे चाइना अपना नियंत्रण बताता ही है, ठीक है। तो इन सारे क्षेत्र में क्योंकि समुद्र के कुछ कानून यूएनओ के द्वारा बनवाए गए हैं, तो विश्व ये जो क्वाड ग्रुप है ये कहता है कि हर एक समझौता जो सरकारी मतलब जो अंतर्राष्ट्रीय समझौता है वो माना जाए इस क्षेत्र में, बट चीन मानने के लिए तैयार नहीं होता। तो इन सब मुद्दों से निपटने के लिए दोस्तों इनडायरेक्ट रूप में क्वाड ग्रुप बना था। लेकिन अगर प्रत्यक्षतया देखें तो क्वाड ग्रुप सामने आके कभी नहीं कहता है कि हम चीन को बाइकाट करने के लिए या फिर चीन को निपटने के लिए बने हैं। वो कहते हैं कि हम दक्षिणी एशिया का अच्छा विकास करने के लिए बने हैं, लेकिन चीन को भी पता है और हमको भी पता है। तो बांग्लादेश को जब इसमें शामिल होना चाहता था तो उसने कहा कि चाइना ने चेतावनी दी है कि दक्षिणी एशिया में सैन्य गठबंधन बोलता है ये क्वाड को बनाने और वर्चस्ववाद कायम करने। चीन को डर है कि ये चारों देश एक जगह हो जाएंगे तो मेरा वर्चस्व कम हो जाएगा और भारत का वर्चस्व ज़्यादा हो जाएगा, कि बाहरी शक्तियों से दूर रहना चाहिए और बांग्लादेश को क्वाड में शामिल नहीं होना चाहिए। इससे अगर बांग्लादेश क्वाड में शामिल होता है तो चीन के साथ उसके द्विपक्षीय संबंध खराब हो सकते हैं, ये उसने कहा है। फिर हालांकि बांग्लादेश के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर ए के अब्दुल मोमन, उन्होंने कहा है कि एक स्वतंत्र और संप्रभु देश होने के नाते हम अपनी विदेश नीति तय कर सकते हैं, लेकिन कोई भी अन्य देश अपनी राय रख सकता है। तो मोमन ने भी दोस्तों इनडायरेक्ट रूप से बांग्लादेश को जवाब दे दिया कि भाई तू कौन है, मतलब चाइना को जवाब दे दिया भाई तू कौन है मेरी विदेश नीति में बोलने वाला। हो सकता है कि मैंने तेरे से उधार ले रखे हैं, लेकिन उधार ले रखे हैं तो मैं तेरे चुका दूंगा, लेकिन तू हमारी विदेश नीति थोड़ी तय करेगा। तो उन्होंने भी कह दिया कि हम संप्रभु देश हैं, गुटनिरपेक्षता का पालन करते हैं, कोई भी विदेशी शक्ति हम पे रोब जमाने के लिए नहीं है। तो लेकिन हाँ, हम अगर कुछ करते हैं तो कोई विदेशी ताकत अपनी राय वहाँ पे रख सकती है, इतना कह दिया। तो एक इनडायरेक्टली रूप से जवाब दे दिया इन्होंने भी। एक दोस्तों, जब ये फैसला लिया गया हमारे यहाँ के विदेश से हम दवाएं खरीदेंगे, तो उसमें एक सेंटेंस आया कि इस बार हम टेंडर की जगह एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का उपयोग करेंगे। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट, तो इंटरव्यू में बहुत बार ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि भाई ये कहा था कि राजस्थान सरकार जब विदेशों से दवाई खरीदेगा तो हम टेंडर नहीं निकालेंगे। अक्सर क्या होता है, टेंडर निकाल दिया जाता है, मतलब पेपर में एक नोटिस छपवा दिया जाता है कि जो भी कंपनी दवाई बेचना चाहती है भारत में आके, तो वो अपना मतलब एक पर्चा दाखिल करवा दे, फिर वो पर्चा दाखिल करवा देते हैं, फिर लॉटरी के माध्यम से उन उन कंपनियों की, मतलब जैसे होता है ना बॉटल में जग में डाल दिए सबकी लिस्ट नाम लगा के, और किसी एक की लिस्ट को चूज़ कर लिया और उसी कंपनी को टेंडर मिल जाता है। जैसे दारू के ठेके निकलते थे उसी प्रकार से, है ना। तो वैसे ही टेंडर वाली प्रक्रिया की जगह अब एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का उपयोग किया जाएगा ताकि कार्य जल्दी से जल्दी हो सके। तो वही मुझे लगा कि इंटरव्यू में पूछ ली जाती है ऐसी छोटी छोटी सी बातें। तो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, तो दोस्तों इसमें समझाया गया था कि राजस्थान की अनुमानित आबादी है सात करोड़ पचानवे लाख। मैंने कितनी बताई थी, छः पॉइंट छियासी करोड़, है ना, लेकिन अब यह बढ़कर हो गई है सात पॉइंट पचानवे करोड़ या फिर सात करोड़ पचानवे लाख। इनमें से अभी तीस परसेंट लोग ही ऐसे हैं जिन्हें वैक्सीन के दोनों डोज लगे हैं। अभी दोनों डोज सिर्फ तीस परसेंट आबादी को लगे हैं दोस्तों, है ना। तो राजस्थान सरकार का दावा है और कोशिश भी है कि वह अगले तीन महीनों में वैक्सीनेशन का काम पूरा करवाना चाहती है, इसलिए प्रतिदिन आठ लाख टीके लगवाने होंगे। और अभी केंद्र की ओर से जितनी वैक्सीन उसे मिल रही हैं उसमें सिर्फ सवा लाख लोगों को ही प्रतिदिन वैक्सीन लग सकती है। तो दोस्तों राजस्थान सरकार का प्रयास है कि वह आने वाले तीन महीने में वैक्सीनेशन का कार्य पूरा कर दे, और आप देख भी रहे होंगे राजस्थान सरकार वैक्सीनेशन में बड़ी त्वरित गति से काम कर भी रही है, है ना। इस यहाँ पे हमें बड़ाई करनी पड़ेगी अपने सीएम साहब की, है ना। तो दोस्तों तीन महीने में वैक्सीनेशन का काम पूरा करवाना चाहती है, इसलिए प्रतिदिन उसे कितनी ज़रूरत है, आठ लाख टीकों की। और अभी केंद्र सरकार की ओर से जितनी वैक्सीन मिल रही है उसमें सिर्फ सवा लाख लोगों को ही प्रतिदिन वैक्सीन लगती है। अब दोस्तों केंद्र की भी अपनी मजबूरी है, केंद्र के पास में एक राजस्थान ही तो है नहीं ना, इतने सारे मतलब इतने सारे राज्य हैं अपने, अट्ठाईस राज्य हैं, तो अट्ठाईस राज्यों को सप्लाई करनी है, दिल्ली को भी सप्लाई करनी है, अपनी इतनी यूटीज़ है उनको सप्लाई करनी है, और बहुत ज़्यादा वैक्सीनेशन वैक्सीन बन ही नहीं रही अपने यहाँ पे। तो केंद्र सरकार भी अपने दायरे में रहकर ही वैक्सीन सप्लाई कर रही है, है ना। तो हमें ज़रूरत है अब इतनी सारी वैक्सीन की आठ लाख की, और अभी केंद्र सरकार की आपूर्ति से सिर्फ सवा लाख लोगों को ही लग पा रही है। इसी कारण।
राजस्थान सरकार ने विदेशों से वैक्सीन खरीदने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। और दोस्तों अगर आप सोच रहे हो कि राजस्थान ऐसा करने वाला पहला राज्य है कि राजस्थान डायरेक्ट विदेशों से वैक्सीन खरीद रहा है अपने पैसों से, तो नहीं, ऐसा करने वाला राजस्थान पहला राज्य नहीं है। इससे पहले भी एक दो राज्य है, जैसे शायद एक तो आंध्रा ही है ना, और एक दो और हैं जो पहले से विदेशों के साथ में डील कर चुके हैं कि वो डायरेक्ट विदेश से वैक्सीन खरीदेंगे, है ना। तो राजस्थान ने विदेशों से वैक्सीन खरीदने की प्रक्रिया शुरू कर दी है और वैक्सीन जल्द से जल्द इंपोर्ट हो इस हेतु सरकार टेंडर प्रक्रिया को बाईपास करके सीधे कंपनियों से बात करेगी। टेंडर प्रक्रिया को बाईपास करेगी मतलब टेंडर प्रक्रिया की जगह सीधे कंपनियों से बात करेगी। और इसके लिए गुरुवार को एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया गया, अर्थात जो कंपनियां राजस्थान को वैक्सीन बेचना चाहती हैं उसके साथ डील कर ली जाएगी। तो दोस्तों जो कंपनियां राजस्थान को वैक्सीन बेचना चाहती है उसके साथ ही डील कर ली जाएगी। मतलब कि एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का मतलब होता है दोस्तों कि हम टेंडर निकालेंगे, फिर कंपनियां अपना नाम दाखिल करवाएंगी और फिर लॉटरी फोटरी निकलेगी, ये सारी प्रक्रिया होगी, उसमें बहुत सारा टाइम लग जाएगा। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का मतलब है डायरेक्ट हम ये जारी करेंगे कि भाई विश्व में ऐसी कौन सी कंपनी है जो राजस्थान को वैक्सीन बेचना चाहती है, और जो भी कंपनी का नाम आएगा और जो भी कंपनी हम जो चाहते हैं उन दामों में लगभग मतलब सेटिस्फिकेशन वाले दामों में हमें वैक्सीन बेचने के लिए तैयार है, हम डायरेक्ट उसे डील कर लेंगे, है ना, क्योंकि हमें वैक्सीन बहुत जल्दी चाहिए और आगे आने वाले तीन महीनों में हम हमने टारगेट रखा है कि राजस्थान पूरी जनता को वैक्सीन लगा दे। तो आने वाले तीन महीनों में दोस्तों फिफ्टी परसेंट को भी अगर वैक्सीन लग जाती है ना, तो दोस्तों वैक्सीन जो कोरोना है उसकी चेन टूट जाएगी और हर्ड इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है। फिर फिफ्टी परसेंट को वैक्सीन लग गई, तीस चालीस परसेंट तो पहले से ऑलरेडी कोरोना हो चुका है तो उनमें हर्ड इम्यूनिटी डेवलप हो गई, बचे हुए दस बीस परसेंट तो वैसे ही सेफ हो जाएंगे, तो फिर ज़रूरत भी नहीं होगी। वैसे ज़रूरत है पूरे लोगों को लगाने के, लेकिन फिर कोरोना की रफ्तार बहुत स्लो हो जाएगी, है ना। तो इसलिए राजस्थान सरकार का उद्देश्य है तीन महीने में वैक्सीनेशन पूरा करने के। इससे पहले राजस्थान सरकार ऑक्सीजन, इससे पहले भी राजस्थान सरकार ने दोस्तों ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की आपात खरीद के लिए यह प्रक्रिया अपना चुकी है। ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भी हमने ऐसे ही खरीदा था, जो हमने विदेशों, जब हमारे ऑक्सीजन की यहाँ ज़रूरत पड़ी तो हमने विदेशों से ऑक्सीजन कंसंट्रेटर मंगवाए थे, तो भी हमने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का ही प्रयोग किया था। और हमने बोला था कि भाई जो भी कंपनी बल्क में हमें इतने सारे ऑक्सीजन सिलेंडर या कंसंट्रेटर दे सकती है वो आगे आए, और जो कंपनी आगे आई फिर सरकार ने उनसे खरीदा था। तो ये होता है एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट। ठीक है, अब समझ में आ गया होगा, कभी मत भूलना। क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, पंडित राजन मिश्र कौन थे? तो ये विवाद दोस्तों है तो ये बनारस के पर्सनालिटी, लेकिन एक तो पूरे इंडिया के लिए इम्पोर्टेंट है, दूसरा विवादों में हो गए इसलिए भी इम्पोर्टेंट है। तो मैं बता भी दूंगी विवाद क्या है। तो सबसे पहले तो कौन थे, तो बनारस घराने के शास्त्रीय गायक और पद्म भूषण विजेता पंडित राजन मिश्र का निधन 25 अप्रैल को कोरोना की वजह से वेंटिलेटर और बेड नहीं मिलने से हो गया। अब आप समझ रहे हो कि ये एक सेलिब्रिटी है, ना कि सामान्य पर्सनैलिटी है, एक शास्त्रीय गायक है जिसका, जिनका घराना कौन सा था, बनारस घराना, है ना। 25 अप्रैल को इनकी मृत्यु हो गई कोरोना से। क्यों? क्योंकि इन्हें वेंटिलेटर नहीं मिला, है ना। आप समझ सक रहे हो कि वो बंदा जिसने पद्म विभूषण जीता है देश के लिए, उसको ऑक्सीजन मतलब वेंटिलेटर नहीं मिल पा रहा, तो दोस्तों कहीं ना कहीं बुरा लगता है कि कम मतलब ऐसे लोगों को तो ठीक है, सामान्य लोगों की जान भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन दोस्तों कुछ तो सरकार का हक बनता है ना, जिसने देश का नाम रोशन किया उसको कुछ तो स्पेशल मतलब दे सकती है सरकार, लेकिन वो भी हम नहीं कर पाए, कहीं ना कहीं फेल हो गए। तो दोस्तों अब जो है बी एच यू में जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है उसे सात सौ पचास बेड का अस्थायी हॉस्पिटल उसे बना दिया गया है कोरोना की वजह से, और इस अस्पताल का नाम पंडित राजन मिश्र के नाम से कर दिया गया है। तो दोस्तों अब जो इनके बेटे हैं उन्होंने विरोध जताया है कि भाई मेरे पापा जब मर रहे थे ना तब तो आपके पास वेंटिलेटर नहीं था देने के लिए, अब उसके मरने के बाद में आप एक हॉस्पिटल तो क्या चाहे पूरा देश उनके नाम कर दीजिए, लेकिन मेरे पापा तो लौट कर नहीं आ सकते ना। तो कहीं ना कहीं दोस्तों उनकी बात वाजिब भी है। वो कह रहे हैं कि भारत ने अपना एक रत्न खो दिया, अपना एक कोहिनूर खो दिया और अपनी लापरवाही से खो दिया। तो वो चाहते हैं, वो कह रहे थे कि मेरे जैसे मैंने तो अपने पापा को खो दिया, लेकिन कोई और अपने पापा को ना खोए, उसके लिए सरकार में मतलब रेस्पॉन्सिबिलिटी लाने की ज़रूरत है। तो दोस्तों यह विवादों में इस वजह से विवादों में ना था कि जीते जी हम उनको बचा नहीं पाए और मरने के बाद हॉस्पिटल उनके नाम कर रहे हैं, जबकि वो एक बेड वेंटिलेटर के लिए मर गए दोस्तों। तो इसलिए विवाद चर्चा में है इनका नाम। तो हो सकता है प्री में पूछ लिया जाए, इंटरव्यू में पूछ लिया जाए, या फिर आपने मेंस में भी देखे थे ना छोटे वाले क्वेश्चन कैसे आते हैं दो दो नंबर के, ऐसे ही क्वेश्चन दे देते हैं उटपटांग उठा के वो। तो हो सकता है इंटरव्यू में भी पूछ लिया जाए, मतलब जो मेंस है उसमें भी पूछ लिया जाए। एक दोस्तों आयरन डोम चर्चा में है, तो आयरन डोम क्या है? इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में फिर से जंग शुरू हो गई है और दोनों देशों के बीच में हवाई हमले बढ़ रहे हैं। दोस्तों इजराइल और फिलिस्तीन दो देशों का नाम आपने सुना होगा, मैं उनका थोड़ा सा मैप बना के ऐसे बता देती हूँ। जब 1947 की बात है कि 1947 में ये पूरा फिलिस्तीन था, इसमें से केवल कुछ पार्ट इतना सा और इतना सा सिर्फ ये इजराइल था और ये पूरा फिलिस्तीन था। फिर दोस्तों फिलिस्तीन जो है उसमें है मुस्लिम और इजराइल में आपको पता ही है, इजराइल में है जूस, यहूदी, है ना, ये थे, है ना। अब दोनों में दोस्तों विचारधारा का भी अंतर है। और जेरूसलम आपको पता ही है, जेरूसलम भी यही स्थित है। और जेरूसलम दोस्तों मुस्लिमों का, यहूदियों का, तीन दोनों धर्मों का जो धार्मिक केंद्र माना जाता है, है ना। अब इन दोनों में दोस्तों विचारधारा का मतभेद हो गया, मतलब धर्म भी अलग-अलग हो गए। और दोस्तों ये लोग मतलब फिलिस्तीन वाले यहूदियों को बाहर निकालना चाहते थे। इनको लगता था कि यहूदी हम पे मतलब आक्रमण या नियंत्रण कर लेंगे हमारे देश पे। और यहूदियों को दोस्तों आपको पता ही है कि जर्मनी में जो हिटलर था उसने यहूदियों को एक एक को मार मार कर बाहर निकाला था, जो बच गए थे उनको मार दिया था। तो विश्व के सारे यहूदी आगे यहाँ इकट्ठा होने लग गए थे। कहाँ पे? इजराइल में, है ना। तो 1947 तक की बात है कि यहूदी यहाँ पे विश्व के इकट्ठा हो गए थे। अब 1947 से बात करें 2020 की या 21 की, तो आज दोस्तों वही इजराइल है जिसमें एक तो ये क्षेत्र छोड़ के और एक ये क्षेत्र छोड़ के, ये तो बचा है फिलिस्तीन, ये दो क्षेत्र, और बाकी सारा जो ये क्षेत्र है वो इजराइल का है। इजराइल इतना आक्रामक देश है कि छोटा सा देश है लेकिन इसने मतलब पूरे विश्व को हिला के रख दिया। इतनी ज़्यादा इसकी पावरफुल आर्मी है कि आज फिलिस्तीन को इसने यहाँ समेट दिया और बाकी पूरे इस क्षेत्र में अपना अधिकार कर रखा है। और आपने नाम भी सुना होगा अब्राहम अकॉर्ड का। इजराइल के पीछे सबसे बड़ी शक्ति क्या है दोस्तों? अमेरिका इसके साथ है, और जिसके साथ अमेरिका होता है उसको डरने की क्या ज़रूरत है। लेकिन दोस्तों खुद इजराइल भी बहुत शक्तिशाली है। इजराइल की आर्मी और इजराइल का जो क्या बोलते हैं नेटवर्क, कौन सा नेटवर्क होता है वो जासूसी वाला नेटवर्क जो बोलते हैं, उनका एक फेमस सा नाम भी है, इतना फेमस है कि उसको कोई बीट ही नहीं कर सकता, ठीक है। हमारे संबंध इजराइल के साथ भी अच्छे हैं और हमारे संबंध फिलिस्तीन के साथ भी अच्छे हैं, दोनों के साथ अच्छे हैं, बट इजराइल के साथ कुछ ज़्यादा अच्छे हैं, ठीक है। तो दोस्तों अब इनमें ये तो दोस्तों इसे बोलते हैं गाजा पट्टी। ये जो गाजा पट्टी है वो फिलिस्तीन का एरिया है और एक ये वाला एरिया है, और यहाँ पे है दोस्तों गोलन हाइट जो सीरिया का क्षेत्र है, ठीक है। तो ये जो फिलिस्तीन है, एक तो ये वाला और ये वाला, इस फिलिस्तीन के बीच में और इजराइल के बीच में हो रही हैं लड़ाइयाँ। लड़ाइयाँ क्यों होती हैं कि दोस्तों फिलिस्तीन और जितने भी मुस्लिम देश हैं वो इजराइल को, इजराइल के एग्जिस्टेंस को स्वीकार नहीं करते कि इजराइल नाम का कोई देश ही नहीं है, जबकि अमेरिका स्वीकार करता है और अमेरिका के कई सारे सहयोगी भी स्वीकार करते हैं, ठीक है। लेकिन अब अब्राहम अकॉर्ड हुआ था, आपको पता हो तो डोनाल्ड ट्रंप करवा के गए थे जाते जाते। अब्राहम अकॉर्ड ने दोस्तों कई सारे अरब देशों ने जो इजराइल है उसका अस्तित्व स्वीकार किया। धीरे धीरे दोस्तों जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली बात हो जाती है, सबको पता चल गया कि फ़िलिस्तीन में इतना दम है नहीं भाई, इजराइल में ही दम है, तो <clears throat> Israel ख़त्म होने वाला है नहीं, ठीक है। तो इजराइल का अस्तित्व अब ये लोग स्वीकार भी करने लगे और इजराइल की शक्ति इससे और भी मजबूत होने लगी है। तो ये तो समझ में आ गया। अब दोस्तों फिर से दोनों देशों के बीच में विवाद चल रहा है। विवाद बस यही है कि फ़िलिस्तीन को डर है कि इजराइल मुझे ख़त्म नहीं कर दे, है ना, और इजराइल को डर है कि भाई ये मुस्लिम देश आपस में मिलकर हमारा अस्तित्व नहीं समाप्त कर दे, है ना। तो बस यही दोनों देशों में तकरार चलती रहती है। तो इजराइल और फ़िलिस्तीन के बीच में फिर से जंग शुरू हो गई है और दोनों देशों के बीच में हवाई हमले बढ़ रहे हैं, है ना। अब जो हमास है दोस्तों, हमास एक ग्रुप है जो फ़िलिस्तीन में पाया जाता है, इजरायली इन्हें आतंकवादी ग्रुप बोलते हैं, है ना। तो हमास के द्वारा अब तक इजराइल पर 40 घंटे में, सोमवार से लगभग युद्ध शुरू हुआ था और सोमवार से लेकर बुधवार तक एक हज़ार पचास मिसाइल दाग दी गई हैं हमास के द्वारा फिलिस्तीन पे, सॉरी हमास के द्वारा इजराइल पे, है ना। इनमें से 850 से ज़्यादा मिसाइलें उसके डिफेंस सिस्टम आयरन डोम ने हवा में ही मार गिरा दी, जबकि 200 मिसाइलें इजराइल के रिहायशी इलाके तल अवीव जो है इजराइल की दोस्तों बड़ा शहर है इजराइल का, उसमें आके गिरी है और उससे काफ़ी नुकसान भी हुआ है। दोस्तों इजराइल का एक मुख्य शहर है तल अवीव, ठीक है। तो तल अवीव के चारों तरफ दोस्तों उसने ऐसा डिफेंस कंट्रोल सिस्टम बना रखा है कि अगर उसके ऊपर कोई मिसाइल आती है तो ये जो डिफेंस सिस्टम है ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाता है और इन मिसाइलों को आकाश में ही नष्ट कर देता है। इसे बोला गया है आयरन डोम, ठीक है। तो यह मतलब एक तरह का डोम बना हुआ है जो दिखता नहीं है, है ना, लेकिन बना रखा है इन लोगों ने। तो वो आने वाली मिसाइलों को, तो लगभग एक हज़ार पचास जो मिसाइल दागी गई है उनमें से आठ सौ पचास मिसाइलें उन्होंने ख़त्म कर दी हैं, लेकिन फिर भी दो सौ मिसाइलें इनसे बचकर तल अवीव पर आ गई है। और दोस्तों रिहायशी इलाका मतलब पूरा शहर, आप सोचो शहर में आके दो सौ मिसाइल गिर रही है तो ऑब्वियसली बात है नुकसान तो होना ही है। हमारी एक इंडिया केरला की वुमन ही है दोस्तों, केरला की जो एक पति पत्नी और बच्चा रह रहे थे, उस टाइम पे वो महिला वीडियो कॉल कर रही थी, उस पर आके मिसाइल गिर गई और उसकी मौत हो गई। तो दोस्तों नुकसान तो नागरिकों को ही होता है अंत में, है ना। तो इससे उनको काफ़ी नुकसान हुआ है। दरअसल इजराइल ने तल अवीव के चारों ओर करीब पाँच आयरन डोम लगा रखे हैं जो किसी भी मिसाइल को डिटेक्ट करके हवा में ही मार गिराते हैं। ये आयरन डोम अमेरिका की आर्थिक और तकनीकी मदद से 2011 में सक्रिय थे। अमेरिका ने मदद की थी इसमें बनाने में भी और पैसे देने में भी, और 2011 से लगाए हुए हैं। तथा इस आयरन डोम के सक्सेस रेट दोस्तों 80 से 90 परसेंट है। इसीलिए तो साढ़े आठ सौ मिसाइल नहीं गिरा पाया, 200 मिसाइल तो फिर भी आ गई, क्योंकि 100 परसेंट सक्सेसफुल नहीं है ये, कुछ मिसाइल इनसे नहीं रुक पाती है। दूसरी तरफ इजराइल अभी भी डर नहीं रहा है। दूसरी तरफ इजराइल के रक्षा मंत्री ने कहा है कि हमारी सेना गाजा पट्टी, गाजा पट्टी मैंने बताया था ना फिलिस्तीन वाला एरिया है, और फिलिस्तीन के हमले बंद नहीं, गाजा पट्टी और फिलिस्तीन पर हमले बंद नहीं करेगी, और जब तक दुश्मन को पूरी तरह से शांत नहीं कर देते हम अमन बहाली पर कोई बातचीत नहीं करी जाएगी। तो दोस्तों इजराइल बड़ा मतलब क्या बोलते हैं तल्ख देश है, है ना, डरने वाला है नहीं इजराइल। तो देखते हैं दोस्तों इस लड़ाई और जंग से किसी का कुछ नहीं बिगड़ता। सामान्य और मासूम नागरिक है ना, वो अपने बोर्ड नियर वंस को खो देते हैं, तो इनसे बचा जाए जितना ही अच्छा है। फिर से मैं कहूँगी कि हम बहुत सुरक्षित एरिया में पैदा हुए हैं दोस्तों, कि हमारे यहाँ पे ऐसी लड़ाइयाँ, मिसाइल आप देखते होंगे सीरिया में, ईरान में, इसराइल में, इनमें जब चाहे जब मिसाइल्स आ जाती है, जब चाहे जब बम से उड़ा दिए जाते हैं। हम बहुत सुरक्षित वातावरण में हैं जहां हमें खुल के जीने का माहौल मिलता है। तो दोस्तों आयरन डोम आप समझ गए होंगे, आयरन डोम क्या होता है ये पूछ लिया जाएगा, क्योंकि साइंस टेक से मैं बार बार कहती हूँ कि हमेशा करंट अफेयर से ही क्वेश्चन पूछते हैं, तो साइंस टेक में ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। और अभी इंटरव्यू शुरू होने वाले हैं, इंटरव्यूअर अभी से नोट करना शुरू कर देते हैं कि हाँ यार ये क्वेश्चन तगड़ा है, ये पूछूंगा मैं इंटरव्यू में, तो उससे भी आपको मदद मिलेगी।
एक दोस्तों, राजस्थान में कौन से राज्य में पर्यावरण प्रदूषण कम करने के लिए प्लस लॉकडाउन के लिए ओड इवन फार्मूला लागू किया गया है? तो दोस्तों असम वह राज्य बना है जिसने ओड इवन फार्मूला लागू किया है। इससे पहले दिल्ली जो था दोस्तों उसने पर्यावरण प्रदूषण के लिए किया था ओड इवन, मतलब ओड नंबर की गाड़ियाँ, मतलब एक सम नंबर की गाड़ी एक दिन चलेंगी और विषम नंबर की गाड़ी दूसरे दिन चलेंगी। अभी लॉकडाउन लगाने के लिए दोस्तों असम ने यह अपनाया है कि लॉकडाउन में एक सम नंबर की गाड़ी एक दिन चलेगी और विषम नंबर की गाड़ी एक दिन चलेगी। तो देखते हैं कितना कारगर होता है कितना नहीं होता, ये तो भविष्य की बातें हैं। आज के लिए इतना ही, वीडियो तीस मिनट का हो गया है, फिर आप लोगों को लंबा लगने लगेगा। तो वीडियो देखने के लिए thank you so much. Video कैसा लग रहा है आप लोग प्लीज़ कमेंट करते रहिएगा, दोस्तों से शेयर भी कीजिए। दोस्तों अब सीख तो ऐसे लग रहा है चैनल पे सब सो रहे हैं, कोई मतलब देखते तो है लोग लेकिन शेयर नहीं कर रहे हैं, सब्सक्राइबर तो बहुत कम बढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा दोस्तों शेयर भी कर दिया कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। बाकी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.